गुरु प्यारी साध संगत जी, आप सभी को राधा स्वामी जी। संगत जी, हम सभी बेटियाँ सदगुरु को अपना पिताजी मानती हैं और हमारे सदगुरु भी पिता का फ़र्ज़ निभाने से कभी नहीं चूकते हैं और अपनी बेटियों की आँखों में एक भी आँसू नहीं आने देते हैं। यह साखी भी कुछ ऐसी ही है, मोगा शहर में रहने वाले बाबा जी के एक प्यारे से सेवादार की है, जो आज भी डेरे में आते हैं और सेवा करते हैं। यह आप बीती उन्होंने संगत को सुनाई थी कि कैसे सदगुरु जी ने उनकी बेटी का कन्यादान किया था। जब ये सेवादार भाई ठीक ठाक हैं, फिर भी इनकी बेटी का कन्यादान सदगुरु ने कैसे किया, इसमें हम जानेंगे। संगत जी, सेवादार भाई ने बताया कि उन्हें सेवा करने का बहुत ज़्यादा ही नशा है और उन, अगर वह किसी दिन सेवा नहीं भी करते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे उन्होंने कुछ किया ही ना हो। उन्हें सेवा का नशा ऐसा है जैसे शराबी शराब के बिना नहीं रहता है, वैसे ही वो सेवा के बिना नहीं रह सकते हैं। उनके लिए सबसे पहले उनके गुरु घर की सेवा है। सेवादार भाई ने बताया कि उनकी दो बेटियाँ हैं और एक बेटी, एक बेटा। बेटियाँ दोनों ही बड़ी हैं और बेटा उस समय स्कूल जाया करता था। बड़ी बेटी ने अपने कॉलेज की पढ़ाई जब पूरी कर ली तो वो मोगा शहर में ही स्कूल में टीचर की नौकरी करती थी और अब क्योंकि बेटी की उम्र शादी की हो गई थी तो उन्होंने अपनी बेटी के लिए रिश्ते खोजना शुरू किया और उन्हें पास के ही शहर से एक लड़के का पता चला जो कि वो भी सत्संगी था और अच्छी नौकरी भी कर रहा था। तो उन्होंने रिश्तेदार के ज़रिए, रिश्तेदारों के ज़रिए बात को आगे बढ़ाया और एक दिन वह लड़के वालों के घर जाते हैं और लड़का पसंद कर आते हैं। लड़के वाले भी ऐसे ही लड़की को पसंद कर लेते हैं। अब बारी आती है रिश्ता पक्का करने की तो पाँच दिन के बाद रविवार को उन्होंने दोबारा से लड़के के घर जाने का प्लान किया। रविवार को सत्संग सुन लेने के बाद वह सभी अपनी कार में बैठकर लड़के के घर पहुँच गए और वह अंकल जी बताते हैं, मैं और मेरी पत्नी और मेरे वही रिश्तेदार थे जिसने यह रिश्ता बताया था। जब हम उनके घर पहुँचे तो कई चीज़ों पर हम लोगों ने बातचीत की, दोनों परिवारों ने रिश्ते को पक्का कर दिया। उसी दिन हम दोनों परिवारों ने आपसी रजामंदी से शादी की तारीख भी पक्की कर दी। हमने उस दिन से 20 दिन बाद की शादी के लिए तारीख फाइनल करी। शाम के समय हम वहाँ से वापस निकल पड़े।
लेकिन शादी की तारीख जब पक्की हुई तो उनसे एक भूल हो गई। जिस दिन शादी की तारीख थी, उस दिन जो सेवादार अंकल हैं, उनकी डेरे में ड्यूटी भी थी और यह बात उनके उस दिन दिमाग से निकल गई। और वह बताते हैं, मुझे उस दिन सेवा पर भी जाना था, लेकिन अब इधर शादी की तारीख पक्की हो गई और उन्होंने अपने जत्थेदार को सेवा के लिए हामी भी भर सकी थी। तो उन्हें अचानक याद आया कि वह शादी वाले दिन सेवा पर नहीं जा पाएँगे। तो यह सोचकर वह टेंशन में आ गए और इस बारे में उन्होंने किसी से कुछ भी नहीं कहा। मनी मन सदगुरु जी के आगे बोला कि सदगुरु जी, अब जैसे आपकी मौज हो, आप वैसा ही मुझसे करवा लेना। मैंने सब कुछ आपके ऊपर छोड़ रखा है। कुछ देर बाद वह अपने घर लौट आए और वह बताते हैं कि अपने बच्चों की शादी की तारीख के बारे में उन्होंने बताया तो सब खुश थे और उसके बाद शादी की तैयारी खरीदारी में सब लग गए। उन्नीस दिन कैसे बीते पता ही नहीं चला। अब बारी थी अगले दिन की, जहाँ अंकल जी के मन में यही चल रहा था, मुझे तो डेरे जाना है, मेरे घर में किसी को मैंने कुछ बताया भी नहीं है, सब कैसे होगा? सारी तैयारियाँ हो चुकी हैं, रिश्तेदार भी पहुँच चुके हैं। उनका मन काफ़ी बेचैन हो रहा था। फिर अंकल जी सतगुरु जी के आगे बैठते हैं और अरदास करते हैं कि जैसा आपकी मर्ज़ी हो, आप वैसा मुझसे करवा लो। यह कहकर अंकल जी बताते हैं कि मैं रात में सो गया, लेकिन उस रात मुझे नींद नहीं आई, क्योंकि मुझ पर तो सेवा का ऐसा नशा था कि मैं खुद को समझा ही नहीं पा रहा था और पूरी रात जागता रहा। खुद ब खुद मुझे नहीं पता क्या हुआ। चार बजे मैं उठा और अपना बैग उठाया, चुपचाप से घर से निकल गया, अपनी कार उठाई, सीधे डेरे में पहुँच गया। मैंने बाबा जी को मन में कहा कि आप जो करवा रहे हो, अब आप ही जानी जानो, आप ही संभालना, आपको ही पीछे मेरी बेटी की शादी देखनी है। कुछ देर बाद मैं डेरे पहुँचा और वहाँ मैंने सेवा की और मैंने अपने मन में से इस बात को निकाल दिया कि आज मेरी बेटी की शादी है। मैं बस अपनी सेवा में ही लीन रहा और अगले दिन दोपहर के बाद डेरे से निकला और घर की ओर चल दिया। बस मेरे मन में पूरे रास्ते यही था कि मैं घर जाऊँगा और मेरी बीवी बच्चे मुझसे बहुत नाराज़ होंगे क्योंकि मैं अपने पिता होने का फ़र्ज़ अदा नहीं कर पाया। कुछ देर के बाद मैं अपने घर पहुँचा, तब तक सभी रिश्तेदार जा चुके थे। जब मैं घर के अंदर पहुँचा तो मुझे लगा कि मेरी पत्नी मुझ पर गुस्सा करेगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। वो सब तो ऐसे बिहेव कर रहे थे जैसे कुछ हुआ ही ना हो। वो बल्कि मेरे लिए पानी लेकर आई, उसके बाद चाय पानी पी और कहने लगे चलो अच्छा है, सब कुछ अच्छे से हो गया, बेटी अपने घर पहुँच गई, शुक्र है उस रब का जो सब कुछ ठीक ठाक हो गया। यह बातें सुनकर मैं बहुत हैरान था। ऐसे ही दो दिन बीत गए, मुझसे किसी ने कुछ नहीं कहा, ना ही मेरी पत्नी गुस्सा हुई, ना ही मैंने उनसे किसी बारे में बात करी, बल्कि वो लोग मुझसे ऐसे बात कर रहे थे जैसे कि मैं तीन दिन यहीं था। तो फिर फिर तीन दिन बाद मेरे पास वीडियो वाले का फ़ोन आया। उन्होंने कहा कि भाई शादी की एल्बम बन गई है और रील भी रेडी है, आप आइए और अपना फ़ोटो ले जाइए। जब मैं गया कैमरे वाले की दुकान पर तो शादी का एल्बम लेके आया और रील भी लेके आया। इतने में मेरी छोटी बेटी ने वीडियो को टीवी पर लगा दिया। हम चारों वीडियो देखने लगे। अब मेरे को अंदर यही डर सता रहा था, अब तो मेरी बीवी और बच्चे मुझसे पक्का नाराज़ होंगे जब वह ये रील देखेंगे कि मैंने शादी अटेंड नहीं करी। लेकिन वीडियो देखने के बाद मेरे खुद के ही होश उड़ गए। मैं इतना हैरान पहले कभी नहीं हुआ जितना हैरान इस वीडियो को देखकर हुआ। शादी वाले पूरे दिन पूरी रात मैं डेरे में था, सेवा कर रहा था। जब मैंने वीडियो देखा तो मैं यहाँ पे भी उपस्थित था। मैं अपनी बेटी की शादी की हर वो रस्म निभा रहा था जो मुझे करनी चाहिए थी। मैंने वही सूट पहना था जो मेरे बच्चों ने मेरे लिए लिया था और रील देखते हुए मेरे बच्चे कह रहे थे कि पापा देखो, हमने बड़े ही प्यार से आपके लिए पसंद किया था और आप पर कितना अच्छा लग रहा है। यह देखकर मुझे ऐसा लगा कहीं मुझे धोखा तो नहीं हो रहा, लेकिन हम सभी वो वीडियो देख रहे थे तो मैं कुछ समझ नहीं पाया। काफ़ी देर के बाद मेरे को जब समझ आया तो मैंने सदगुरु के आगे जाकर अरदास करी और उनका शुक्र अदा करा और मैं जान गया हमारे सदगुरु कैसे हमारी लाज रखते हैं। यह बात मैंने उस दिन ठान ली कि मेरे और मेरे सदगुरु के बीच में ही रहेगी, तीसरे किसी को पता नहीं लगने देंगे। लेकिन कुछ समय के बाद मेरे रिश्तेदार जो कि सत्संगी नहीं थे, वह हमारे बाबा जी पर सवाल उठाने लगे, कहने लगे तुम लोग पता नहीं क्यों मानते हो, यह भी हम लोगों की तरह आम इंसान ही है, ऐसा क्या है जो तुम इनको इतना मानते हो, इतनी भक्ति में लीन हो जाते हो। तो जाके मेरे को ये सारी घटना उनके आगे रखनी पड़ी और यह एक बिल्कुल सच्ची घटना है, क्योंकि हम अपने सदगुरु के खिलाफ कुछ नहीं सुन सकते। और हमारे सदगुरु तो वो है जो कि होने को अनहोनी को भी हो, होने को भी अनहोनी कर दे, लेखे का भी लिखा बदल दे, तो कैसे हम उनके बारे में उल्टा सुन सकते हैं। जो उनकी लीला को जानता है वह ही उन्हें पहचानता है। गुरु प्यारी साध संगत जी, सच में हमारे सदगुरु जैसा कोई नहीं। हम चाहे जितने मर्जी नालायक हों, लेकिन हमारे सदगुरु कभी पीछे नहीं हटे हैं। ये एक सत्संगी ही जान सकता है कि सदगुरु कैसे हर हाल में अपना फर्ज निभाते हैं। गुरु प्यारी साध संगत जी, यह सच्ची घटना आपको अच्छी लगी हो, कमेंट में राधा स्वामी लिखकर चैनल को अपने सब्सक्राइब कीजिएगा और हिस्सा ज़रूर बने जी। गुरु प्यारी साध संगत जी, राधा स्वामी जी।